श्री सच्चिदानंद सद्गुरु साईनाथ महाराज की जय।
जय साई राम। दोस्तों, आज जिस टॉपिक को लेकर हम बात करेंगे वो है कंप्रेसर। तो ऑडियो में कंप्रेसर आ ही जाता है, कंप्रेसर का यूज़ आ ही जाता है। तो आज हम दिखाएंगे एक वोकल ट्रैक में आप कैसे एक कंप्रेसर को यूज़ करेंगे और वोकल ट्रैक में कंप्रेसर यूज़ करने के लिए आपको क्या-क्या करना पड़ेगा। सबसे पहले हम लोग पता करेंगे कि कंप्रेसर क्या चीज़ होता है। कंप्रेसर वो होता है जो एक ऑडियो का जो ट्रांजिएंट पॉइंट है, उस ट्रांजिएंट पॉइंट का जो हाई लेवल जो होता है, मतलब हाई ट्रांजिएंट पॉइंट जो होता है और जो लो ट्रांजिएंट पॉइंट होता है, इसको एक लेवल पे लाता है वो कंप्रेसर। और हम लोग क्या करते हैं, एक कंप्रेसर को यूज़ करने के बाद हमको एक डायनेमिक, बहुत ही अच्छा डायनेमिक ऑडियो लेवल मिलता है और ये डायनेमिक ऑडियो लेवल हमारा recording के लिए बहुत खास ज़रूरी होता है। तो चलिए देखते हैं, अभी यहाँ पे जो आप देख रहे हैं एक ऑडियो साउंड यहाँ पे है,
एहसास है मुझको खफा तुम हो यारो, कुछ बात ऐसी सताए मुझको।
ये वाला हिस्से में देखिए थोड़ा सा लो वॉल्यूम है, है ना, थोड़ा सा लो वॉल्यूम है तो, और इस जगह पे लेकिन थोड़ा सा हाई वॉल्यूम है देखिए।
एहसास है मुझको,
और इसका आगे वाला देखिए कुछ हिस्सा यहाँ पे देखिए जो लेवल जा रहा है
मैं दूर नहीं तुमसे, ये न सोचो।
ये थोड़ा सा नीचे बोल रहा है, है ना। तो ये जो मतलब नीचे वाला जो आवाज है, लो एसपीएल वाला जो साउंड है, उसके साथ ये हाई एसपीएल वाला जो साउंड है, ये मतलब थोड़ा सा फिक्शन करता है।
एहसास है मुझको,
तो ये फिक्शन अगर नहीं करे, इसलिए हम लोग इस पे, आ, कंप्रेसर यूज करेंगे। और कंप्रेसर यूज करने के लिए हम लोग अभी आते हैं मिक्स विंडो पे, और यहाँ पे देखिए एक डायनेमिक, जो है, डायनेमिक सेक्शन में आपको मिलेगा कंप्रेसर लिमिटर। यहाँ पे खास चीज़ होता है कि ये थ्रेशोल्ड लेवल, थ्रेशोल्ड लेवल जैसे कि आप डेसिबल में गिना जाता है, जितना डेसिबल आप इसको डायनेमिक रेंज देना चाहते हैं, लेकिन ये आपको सोच समझ के देना पड़ेगा। ज़्यादा कंप्रेसिंग करेंगे मतलब ज़्यादा थ्रेशोल्ड लेवल कम करेंगे तो साउंड हार्ड हो जाएगा, हार्ड साउंड लेकिन अच्छा नहीं है। तो सोच समझ के आपको देना पड़ेगा कहाँ तक आपको थ्रेशोल्ड रखना है। बाय डिफॉल्ट आप कर सकते हैं कि, अ, फोर्टीन डीबी, अगर माइनस फोर्टीन डीबी कुछ रखेंगे तो मेरे ख्याल से आपको एक टेंटेटिव अच्छा सा, अ, ऑडियो क्वालिटी मिलेगा। देखिए, और देखिए यहाँ पे एक जो लाल बटन, ये यहाँ से लेके यहाँ तक, लेकिन जो वाइट रेंज है, वाइट रेंज में एक जो वॉइस जब जा रहा है तो ये कंप्रेसिंग एरिया है।
एहसास है मुझको,
ऊपर से जब ये जो, अ, रेखा देख पा रहे हैं आप, इस रेखा से जब बाहर जा रहा है ये वॉल, तब क्या हो रहा है, एक्चुअली लिमिटिंग हो रहा है। तो हम क्या करेंगे, देखिए सुनिए पहले इसको, देखिए बॉल यहाँ पे घूम रहा है मैक्सिमम टाइम,
एहसास है मुझको, खफा तुम हो यारो, कुछ बात ऐसी।
लेकिन वही चीज सेम चीज अगर आप इस जगह पे सुनेंगे तो थोड़ा सा कम लगेगा, क्योंकि मैंने आपको पहले बताया था कि जो लो एसपीएल वाला साउंड है उसके साथ हाई एसपीएल वाला साउंड को एक बराबरी लेवल में लाने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं कंप्रेसर।
मैं दूर नहीं तुमसे, ये ना सोचो कि मैं दूर चला तुमसे,
देख रहे हैं ये बॉल यहाँ पे आ, आना जाना है, इसके अंदर ही है। लेकिन जब जब मैं यहाँ से लेके देखिए लो एरिया में है ना, लो साउंड, जैसे साउंड यहाँ से पास हो रहा है
मैं दूर नहीं तुम। एहसास है मुझको खफा तुम हो यारो,
बहुत ऊंची आवाज़ है। और आप ये भी गौर कर रहे हैं कि इसके साथ साथ जो गेन रिडक्शन है यहाँ पे थोड़ा सा एक लेवल मतलब zero minus one minus three ऐसा रिडक्शन दे रहा है, तो उसी हिसाब से आपको रिडक्शन को नाप के देना पड़ेगा। Minus two minus three is sufficient good compressing level आपको आपको मिलेगा। उसी हिसाब से आपको थ्रेशोल्ड लेवल तय करना है। देखिए
एहसास है मुझको खफा तुम हो यारो, कुछ बात ऐसी सताए मुझको। मुझे तुम न छोड़ो, मुझे यूं ना रुलाओ, यादें तुम्हारी।
माइनस फिफ्टीन पॉइंट एट डीबी अगर रखें हम तो इसका
एहसास है मुझको खफा तुम हो यारो,
देखिए कभी कभार कभी कभार ये माइनस थ्री तक चले आ रहा है। तो एक्चुअली आप याद रखिएगा कि कभी आ ओ मतलब गाने में जो वर्ड है आ ओ ए ऐसा कुछ अगर साउंड आए, ऐसा कुछ साउंड आएगा तो ऑटोमेटिकली उसका एसपीएल ज़्यादा हो जाता है। तो उसी जो, जो हाई एसपीएल वाला जो साउंड है उसको कंट्रोल करने के लिए आपको थ्रेशोल्ड लेवल देके उसको मैनेज करना पड़ेगा। मैं आगे दिखाता हूँ इसको कैसे मैनेज करेंगे आप। देखिए यहाँ पे जो बानी है, मतलब गाने का जो गीत है, सुनिए।
एहसास है मुझको खफा तुम हो यारो, कुछ बात ऐसी।
तो यारो जब वो बोल रहा है,
यारो।
आप देख रहे हैं या, या में थोड़ा सा कंप्रेशन ज़्यादा हो रहा है, तो मैं माइनस फिफ्टीन पॉइंट एट रखा है यहाँ पे थ्रेशोल्ड लेवल, और इसका हम और भी थोड़ा सा काम करेंगे, माइनस सेवनटीन माइनस सिक्सटीन करेंगे चलेगा, और माइनस नाइनटीन ही कर देता हूँ। देखिए ऐसा कुछ।
यारो, कुछ बात ऐसी सताए मुझको,
अब देख रहे हैं सताए मुझको जब बंदा जब बोल रहा है वहां पे, लेकिन उतना कंप्रेशन नहीं हो रहा है। आप ये वाला जगह में देखिए थोड़ा सा लो पोजिशन,
मैं दूर नहीं तुमसे, ये न सोचो कि मैं दूर चला तुमसे।
देख रहे हैं, दूर मतलब दू ऊ, ये जो ये जो ऊ वाला जो साउंड है इसमें भी थोड़ा सा हाई एसपीएल जा रहा था, इसीलिए इसको कंट्रोल कर दिया ये।
मैं दूर नहीं तुमसे कि मैं दूर चला तुमसे।
इसके बाद जब ये वाला देखिए, इसके बाद जब नेक्स्ट लाइन आएगा देखिए,
एहसास है मुझको खफा तुम हो यारो, कुछ बात ऐसी
तो आप देख रहे हैं कि ये ऑटोमेटिकली थ्रेशोल्ड लेवल आपने मतलब देख के उसको एडजस्ट कर दिया है, ऑलरेडी थ्रेशोल्ड लेवल आपने एडजस्ट किया है। और ये थ्रेशोल्ड लेवल एडजस्ट करने के बाद आपको आना पड़ेगा अटैक एंड रिलीज रेट। अभी अटैक रेट क्या होता है? अटैक का काम बहुत, मतलब बहुत वाइटल है कि कितना फास्ट जो बियॉन्ड द थ्रेशोल्ड लेवल जा रहा है, मतलब ये जो आप जगह देख रहे हैं जहाँ पे क्रॉस कर रही है ये रेखाएं, तो बियॉन्ड द थ्रेशोल्ड लेवल जब जा रहा है तो उसको कितना फास्ट वो अटैक करेगा। तो यहाँ पे आप इसको थोड़ा सा स्लो रखेंगे, जैसा फाइव मिली सेकेंड रखेंगे तो बेटर रहेगा, क्योंकि बहुत फास्ट अटैक करेंगे तो गाना सुनने को थोड़ा सा हार्ड जैसा आएगा, जैसे अटैक बहुत फास्ट हो रहा है। और रिलीज रेट 80 मिली सेकेंड मेरे ख्याल से ठीक है, और 5 मिली सेकेंड अटैक रेट ये ठीक ठाक रहेगा। उसके साथ साथ आपको आना पड़ेगा रेशियो में। रेशियो क्या करता है, जो बियॉन्ड द थ्रेशोल्ड लेवल जितना डीबी वहाँ पे ज़्यादा घुसता है तो उसमें से कुछ हिस्सा वो वापस करता है, मतलब आपको देता है। कैसे देता है देखिए, रेशियो हमेशा थ्री इस टू वन ऐसा नहीं तो four one is to one, two is to one ऐसा भी कर सकते हैं आप, two is to one, three is to one, मतलब वन बोले तो जो आपके पास वापस आ रहा है वन डीबी, कितना डीबी मतलब ज़्यादा जाने के साथ साथ आपको वन डीबी मिलेगा ये, लेकिन आपको तय करना है। तो वोकल के लिए मेरे हिसाब से टू इस टू वन से लेके फोर इस टू वन तक ठीक है, लेकिन मैं यहाँ पे थ्री इस टू वन दूंगा, क्योंकि अगर थ्री इस टू वन हम यहाँ पे देंगे, इसका मतलब क्या है, ये जो थ्रेशोल्ड लेवल है, थ्रेशोल्ड लेवल के ऊपर जिस वाट का, जिस गाने का, जिस बोल का थ्रेशोल्ड लेवल ये मतलब माइनस नाइनटीन डीबी क्रॉस करने के साथ साथ जैसे लिमिटिंग एरिया में जा रहा है तो लिमिटर क्या कर रहा है, लिमिटर उनमें से तीन डीबी तो ले रहा है और उसमें से आपको वन डीबी वापस कर रहा है। तो मतलब आपका ये जो टू डीबी लेकिन यहाँ पे आपको एडजस्ट हो रहा है, आप, आप बैलेंस कर रहे हैं उसमें। तो ऐसा अगर रहेगा तो देखिए गेन में
कि मैं दूर चला तुमसे।
क्या चल रहा है यहाँ पे, आप देख पा रहे हैं यहाँ पे
एहसास है मुझको खफा तुम हो यारो, कुछ बात
बहुत ज़्यादा ऊपर चले गया था, लेकिन इसमें से भी आपको वन डीबी वापस मिल रहा है। ये जो वन डीबी आपको वापस मिल रहा है, इसीलिए आपको सुनाई दे रहा है वो, वो वाला साउंड, नहीं तो आपको सुनाई नहीं देता ना ठीक ठाक से। और इसके साथ साथ आपको नी लेवल भी एडजस्ट करना पड़ेगा। देखिए नी जिसे बोलते हैं, हम लोग बोलते हैं घुटना, है ना। तो ये जितना हार्ड रखेंगे आप, जितना हार्ड रखेंगे उतना लेकिन हाई कंप्रेसिंग होगा। अभी मैं नी को बहुत सॉफ्ट कर दिया हूँ। देखिए इसमें कोई, कोई ऐसा कुछ, आ, मतलब ये वाला जो है डायरेक्ट रेखा यहाँ से जाके यहाँ पे आता है, फिर वहां से दूसरा स्केल जाता है, है ना। तो इस जगह पे लेकिन थोड़ा सा हार्डनेस पैदा हो जा रहा है, तो मैं क्या करता हूँ इसमें थोड़ा सा सॉफ्ट देता हूँ। मान लीजिए 29 या 20.8 डीबी, 20.6। अगर आपको अगर डायरेक्ट चाहिए 20.8 तो आप, आप यहाँ पे 20.8, अ, प्रिंट करके भी दे सकते हैं, मतलब टाइप करके भी दे सकते हैं इसमें। तो नी लेवल जैसे कि मैंने थोड़ा सा सॉफ्ट कर दिया और रेशियो थ्री टू वन रखा, तो कुल मिला के यहाँ पे आपका जो कंप्रेसिंग हो रहा है, जो कंप्रेसिंग हो रहा है और जो लिमिटिंग हो रहा है, बहुत सॉफ्ट आपको एक, अ, वेव फाइल देंगे। तो चलिए देखते हैं इसका क्वालिटी कैसे मिले आपको,
कि मैं दूर चला तुमसे, एहसास है मुझको खफा तुम हो यारो।
ठीक है। तो ये जो कंप्रेसिंग लेवल का जो मतलब गेन रिडक्शन जो आप देख रहे हैं, ये माइनस थ्री टू माइनस फोर तक ठीक ठाक है। और, अ, हम लोग यहाँ पे जो सेट किया है
ये न सोचो कि मैं दूर चला तुमसे,
लो पोर्शन में, देखिए लोअर पोर्शन में थोड़ा बहुत तो कंप्रेशन दे रहा है माइनस थ्री तक। अभी इसके साथ साथ काम कर रहा है। देखिए यहाँ पे देखिए इन, इन, इन में देखिए, इन में लेवल का पीक लेवल यहाँ तक है, आउट का यहाँ तक है, है ना।
ये न सोचो,
तो ये इन एंड आउट ये दोनों को बराबर करने के लिए आपको गेन का थोड़ा सा सहारा लेना पड़ेगा। तो उसी हिसाब से जो इनपुट आपको यहाँ पे मिल रहा है, इनपुट का जो पीक लेवल मिल रहा है, पीक लेवल को आप गेन के जरिए आउट लेवल को उसको पीक लेवल के बराबर कर दीजिएगा। चलिए करता हूं मैं, ये वाला
ये न सोचो कि मैं दूर चला तुमसे यारो, मैं दूर नहीं तुमसे।
ज़्यादा हो गया, 5 डीबी या 5.2 डीबी ठीक रहेगा।
ये न सोचो कि मैं दूर चला तुमसे,
देखिए यहाँ तक चल रहा है। और इसके बाद देखते हैं इनपुट आउटपुट,
एहसास है मुझको खफा तुम हो यारो, कुछ बात ऐसी।
तो थोड़ा सा लाउड लग रहा है, तो इसको, इसको मैं करता हूँ 5 डीबी, देखते हैं,
ये न सोचो कि मैं दूर चला तुमसे,
फिर भी थोड़ा सा लाउड लग रहा है। फोर पॉइंट सेवन भी करें यहाँ, देखते हैं। चलिए
ये न सोचो कि मैं दूर चला तुमसे।
इस, इस जगह में देखिए,
यारो मैं
ये था आपका सॉफ्ट पोजीशन। अभी लाउड पोजीशन में जाकर देखते हैं।
एहसास है मुझको खफा तुम हो यारो,
अब देखिए लाउड पोजीशन में, लेकिन ये बराबर था पीक लेवल के साथ साथ, ठीक है। देखिए यहाँ पे फिर से ये देखिए ये वाला जहाँ पे हाई एसपीएल था उस जगह में ये लेकिन आउट को सेम लेवल में रखा है, जहाँ जहाँ पे लो लेवल है वहाँ पे देखिए सेम रखा है लेवल।
एहसास कि मैं दूर चला तुमसे यारो,
हाँ, अभी चलिए हम देखते हैं ये जो, अ, हमने यहाँ पे जो कंप्रेसर लगाया इसका इफेक्ट जब हमको मिलेगा दूसरे एक अगर ट्रैक में हम, अ, प्रिंट करते हैं तो ऑब्वियसली हमको मिल जाएगा कि उसका ग्राफ कैसा मिला है हमको, और जो हमने कंप्रेसिंग करने के बाद जो ग्राफ हमको मिला है, इन दोनों में अगर कंपेयर करेंगे तब आपको पता लग जाएगा कि इसका असर कैसा हुआ है और कितने अच्छे आप मतलब उसको कंप्रेसिंग किया है। तो चलिए इसके लिए क्या करना पड़ेगा, मेरे को और एक, अ, ट्रैक लेना पड़ेगा यहाँ पे, मोनो ट्रैक। ये जो ट्रैक लिया है तो अभी क्या करेंगे, अभी इस ट्रैक में देखिए इसका माइनस फाइव है, इसको लेवल, अ, फोर पॉइंट कितना रखा, माइनस फोर पॉइंट, इसको जीरो करते हैं।
कि मैं दूर चला तुमसे।
अच्छा, अब इसका आउटपुट मैं दे रहा हूँ उसका इनपुट में। चलिए, तो इसका तो स्टीरियो था नहीं, मोनो था, बास नंबर टेन, इसका इनपुट भी बास नंबर टेन कर देते हैं। और इसका जो आउटपुट है इसमें हम लोग रिकॉर्ड करेंगे, आपको पता लग जाएगा कि ये कैसा डायनेमिक लेवल दे रहा है हमको। चलिए देखते हैं।
यारो मैं दूर नहीं तुमसे, ये न सोचो कि मैं दूर चला तुमसे। यारो मैं दूर नहीं तुमसे, ये न सोचो कि मैं दूर चला तुमसे। एहसास है मुझको खफा तुम हो यारो, कुछ बात ऐसी सताए मुझको, मुझे तुम न छोड़ो, मुझे यूँ ना रुलाओ, यादें तुम्हारी सताए मुझको। ये ये ये।
तो आपने शायद देखा तो होगा, आ-, आपके सामने आपको मिल गया है। अभी इन दोनों को मैं बड़ा करता हूँ, बराबर, इसको मैं काट देता हूँ। देखिए यहाँ पे इसका जो हाई एसपीएल देख रहे हैं आप, और इसका जो एसपीएल देख रहे हैं दोनों का खूब नज़दीक से देखिए, इसका लेवल देखिएगा, इसका लेवल देखिए, और साथ साथ इनका लेवल देखिए, इनका लेवल के हिसाब से जो कंप्रेस किया हुआ जो ऑडियो लेवल था लेवल, लेकिन सबके साथ एक एवरेज एसपीएल में आ गया है, है ना। तो वैसे और जहाँ पे देखिए यहाँ पे बहुत लाउड आवाज़ आ रहा था इस जगह पे, लेकिन लाउड आवाज़ आपको सुनाई नहीं देंगे उतना उतना लाउड। देखिए
एहसास है मुझको खफा तुम हो यारो, कुछ बात ऐसी सताए मुझको।
देखिए देख रहे लो जो पोर्शन है, लो पोर्शन का लेवल भी आपको यहाँ तक रखा है, देखिए माइनस जो मैंने फाइव तक रखा है।
खफा तुम हो यारो, कुछ बात ऐसी सताए मुझको।
mixing विंडो में जाते हैं, देख लिए इसका हाईएस्ट पीक लेवल माइनस
मुझे तुम न छोड़ो, मुझे यूँ ना रुलाओ, यादें तुम्हारी सताए मुझको।
माइनस five point seven से ऊपर जाने जा नहीं रहा है। तो आपको समझ में आ गया होगा कि लो जो सेक्शन है वो भी ऐसा एक डायनेमिक लेवल में दे रहे हैं। ऑब्वियसली उसके साथ साथ जब कोई पूरा बैंड बजेगा, पूरा ट्रैक उसके साथ जब रहेगा, तो आपको वोकल को एक टाइट मतलब इफेक्ट देने के लिए वोकल को आप मतलब एनहेंस करेंगे और आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा कि वोकल पीछे जा रहा है, बैंड से पीछे जा रहा है, ऐसा नहीं। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि ऐसा Compression करने के बाद फुल ट्रैक के साथ जब वोकल आता है तो सुनने को कैसे लगता है। तो चलिए देखते हैं। एक प्रोजेक्ट फाइल से लिया था ये वाला वोकल और मैं आपको अभी दिखाता हूँ। चलिए सुनिए वो वाला हिस्सा।
यारो मैं दूर नहीं तुमसे, ये न सोचो कि मैं दूर चला तुमसे। यारो मैं दूर नहीं तुमसे, ये न सोचो कि मैं दूर चला तुमसे। एहसास है मुझको खफा तुम हो यारो, कुछ बात ऐसी सताए मुझको। हाँ, मुझे तुम न छोड़ो, मुझे यूँ ना रुलाओ, यादें तुम्हारी सताए मुझको। ये ये ये।
तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको कैसे मतलब जी कंप्रेसिंग कैसे करना है आपको शायद आइडिया आ गया होगा। जो जो लोग नया नया अभी स्टूडियो खोला है और चाहते हैं कि वोकल में आ, कैसे कंप्रेसिंग करे, कैसे कंप्रेसर लगाए, तो ये हमने दिखाया आपको। आप कोशिश कीजिए, ट्राई कीजिए, आपको ज़रूर आपको कोई अच्छा सा इफेक्ट मिलेगा, अच्छा सा प्रोडक्ट मिलेगा आपको। और इसके बाद हम दिखाएंगे कि एक ही वोकल ट्रैक में दो अगर कंप्रेसर लगाएंगे तो उसका इफेक्ट कैसे होता है, हाँ, और साथ में बहुत सारे प्लगइन्स कैसे इस्तेमाल करेंगे ये भी हम दिखाएंगे। तो इसको ज़रा प्रैक्टिस कीजिएगा। हम मिलते हैं अगला एपिसोड लेके नेक्स्ट वीक में। तब तक अपना ख्याल रखना। नमस्ते जी।